स्वागत है प्रिय दरशकों आप सभी का इकबार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर सपनों के इस रहास्य में संसार में दोस्तों हम आपके लिए अनेकों प्रकार के सवपन का रहासे आप सभी तक पहुंचाते हैं दोस्तों सपने हमें भवी शिके सुभा सुप का ज्यान देते हैं जिसे समझ कर हम सावधानी सतरकता परेश सकते हैं तो आईए जानते हैं अगर आपने सपन में हाथी देखा है तो इसका क्यारत है इंदू सरातर संस्क्रती की माने तो हाथी को भगवान गड़ेश के रूप में माना जाता है अगर आप हाथी को पुछ खलाते हैं तो सिकले से मुक्ति मिलती है और जो विक्ति संतान सुख से वन्चित हो उसके लिए भी शुभ माना जाता है हाथी का सपना तो दोस्तों अगर आपने भी सपने में देखा है तो आपको बेहधी शुभ माना जाएगा आपके लिए ये सपना आपको कश्ट से छुटकारा मिलना और धनलाव जल्दी होना इस ओर संके देता है आठे की सिती में घाटा नुकसान चला है तो वो जल्दी ठीफ होगा अगर आपने हाथी को तहलते विए देखा है तो बेहधी शुभ है आपकी बीमारी भी ठीफ होगी और आपके मिहमान घर में कोई आ सकते हैं अगर आप अभी बाहित हैं तो गहरा प्यार हो सकता है हाथी अपनी को साथ देखते हैं तो आपके लव लाइफ में आपके मेरी लाइफ में खुशी आएंगी और आपका प्यार बढ़ेगा बात करें अगर आपने सपने में आकेली हत्मी को देखा है तो आपको जो प्यार है वो थोड़ा सा दूरी पैदा कर सकता है अगर आपने हाथी को खड़े हुए देखा है तो ये शुफ नहीं माना जाता कारे बंद होने की ओर भी संकेत देता है दोस्तों अगर आपने देखा है सपने में आथी को मौज मस्ती करते हिए थोड़ा सा तो ये सपना आपके लिए धन प्राप्ति का संखेत माना चाता है आथी पे कोई बैठा हुआ दिखरा है आपको तो ये आपके लिए बिवाद खत्म होने और खुशी मिलना इस ओर समान प्राप्ति का भी संखेत कहा जाता है दोस्तों अगर आपने सपने में देखा हाथी के जुन्ड तो ये आपको जल्ब से जल्ब काफी धन मिलना परिवार में बहुत सारी खुशी मिलने का भी आपको संखेत देता है दोस्तों अगर आप देखते हैं सपने में हाथी के बच्चे को तो ये सपना आपके लिए संकेत नहीं देता है थोड़ा सा परिशानी विमारी त्यारी हो सकती है अगर आपने सपने में देखा है हाथी को इस तरह से कि वो हाथी बैठा है नहा रहा है तो दोस्तों ये सपना आपके लिए उच्च प्रापर्टी ज्यादा पैसा इत्यादी आपको प्राप्त करने की इच्छत करते हैं मन में और वो आपको आपके जुनूर से आगे भविश में मिलने का भी संकेत देता है तो दोस्तों अगर आपने सपने में देखा हाथी तो ये था उसका शुगाशुक परड़ाम उमीद आशा है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी सी तरह से आप सभी से होती रहेगी मुलाकात चैनल को सब्सक्राइब करें और चानते